हलो एस्पी रेंट्स आज हम पढ़ेंगे 27 और 28 नवेंबर 2023 के करेंट अफेयर्स वीडियो के साथ में नोट्स बनाते रहें बहुत इंपोर्टेंट आपके लिए रहेंगे फटा-फट से हम सारे पॉइंट्स को पढ़ेंगे पहला है ICC अचा ICC है क्या इससे रिलेटेट न्यूज है बट यह ICC है क्या इंटरनेशनल क्रिकेट कांसल ओवराल मतलब पूरी दुनिया में क्रिकेट को गवर्न करने वाली बॉटी है जैसे इंडिया में है ना BCCI Board of Control for Cricket in India अब BCCI क्या करता है इंडिया में जो भी क्रिके इससे ने एक डिसीजन दिया है इनका डिसीजन फाइनल होता है तो इन्होंने बैन किया है Marlon Samuels को अगले छे सालों के लिए कौन है यह West Indies के क्रिकेटर थे ठीके इन पर इल्जाम लगा है कि इन्होंने रूल्स तोड़ी है जो कि रिलेटेड है तो अब इनको छे साल के ल बैन किया है Marlon Samuels को बैन किया है छे सालों के लिए क्योंकि Emirates Cricket Board का Anti-Corruption Code इन्होंने वाइलेट किया है West Indies के क्रिकेटर है बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है ठीक है Second News हमारी ये आती है कि ऐसी कौन सी राजय सरकार है जिसने रिसेंटली बैन किया है हलाल Certified Products तो वो है UP Government अच्छा हलाल क्या होता है तो जैसे मतलब जो मैं समझती हूँ हलाल से वो है कि कि किसी भी अनिमल को मतलब बार बार तरपा तरपा के जो मारना उसके बाद खाना तो य जो है हमारे हिमतर में तो obviously non-veg ही नहीं allowed है कुछ लोग फिर भी खाते है बट ये हलाल बिल्कुल भी नहीं खाते है तो ये मतलब ऐसा कुछ है I think Islam से related है जो भी समझते होंगे आप हलाल आस पास कभी ने कभी देखा सुना होगा है तो कुछ मतलब relate करके चीजों को पढ़न ठीक है नौ थर्ड पॉइंट हमारा है एक conference हुई है conference के पारे में जानेंगे 9th edition हुआ है PAN IIM World Management Conference ठीक है IIM सबलपूर संबलपूर ओडिशा में हुई है theme क्या रहा अच्छा ये तो पता है ना management institute होते हैं जैसे हमारे IIT होते हैं technology के ये MBS के लिए होते हैं ठीक है तो बहु ये होस्ट की गई IIM संबलपूर ओडिशा के द्वारा theme रहा entrepreneurial innovation and digital governance for inclusive and sustainable growth ठीक है चलिए फोर्थ पॉइंट देखें तो यहां पे एक exercise का जिक्री किया हुआ है जिसके बारे में हमें पढ़ना है 9th edition हुआ है Naptol Rex अच्छा ये है क्या है फूल फूल फूर्म है इसके फूल लेवल पॉलुशन रिस्पॉन्स एक्सरसाइज ये वादिनार गल्फ ऑफ कच गुजरात में हुई है इंडियन कोस्ट कार्ड के द्वारा ये गंड़क की गई अगर हम ICG की बात करें इनकी भी एक कॉण्फरेंस है हम पढ़ेंगे next या next to next इसमें क्योंकि मैं आपको बता करेंगे डेली फिर हम करेंट अफेर्स पढ़ेंगे चीक है सो इंडियन कोस्ट कार्ड की यहां पर बात करी मैरेटाइम लौ एन्फोर्स्मेंट एंड सर्च और रेस्क्य और अजंसी ऑफ इंडिया अच्छा लॉज नेवल मैरेटाइम समझते हैं कि जो नौ सेना के लॉज हैं वो बनाना या कोई रेस्क्य ऑपरेशन करना वो सब आईसीजी के अंडर आता है 1977 में इसकी फॉर्मेशन होई है डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर आता है एंड हैट्वार्टेस न्यू डेली में ठीक है तो इस तरह से फर्स पेस पे हमने चार पॉइंट्स पढ़ें हैंना अगर आप साथ में नोट्स मना रहे हैं बड़ी आसे नोट्स आपके बनके तयार हो जाएंगे एट अट-अफ टमांथ आ पको मैगजिन के आने का वेट नहीं करना होगा जिसे कि जैन मन्थ होता है फैब में मैगजिन आती है तो तो थीन-चार फैब तक हमें मैगज करें साथ में six months के magazine पड़े हर मन्थ आपको magazine लेने की ज़रत नहीं है मतलब मेरी recommendation यह है बाकी आपकी अपनी choice है ठीक है चलिए तो इसी के साथ हमारा first page होता है complete video पसंद आ रही हो like करते चलिए और अब सीधे चलते हैं अपने next page की और आज का fifth point है first edition of global professional accountants convention कहां पे हुआ है गांधी नेगर गुषरात में मतलब जो accountants है ठीक है उनकी एक conference हुई है global level की पहली बार इस तरह की conference हुई है गांधी नेगर गुषरात में host की गई ICAI Institute of Chartered Accountants of India इस institute के द्वारा इन organization इसका किया गया हमारी जो vice president है जगदीब धंकर जी उनके द्वारा ठीक है किसने organize की किसने उद्घाटन किया कहां पे हुई कौन सा edition हुआ इससे जादा कुछ पूछते भी नहीं है ठीक है sixth point हमारा आता है कि जो UN panel of auditors बना 2024 के लिए उसकी vice chairmanship किसके पास है तो वो है हमारे जो CAG है Comptroller and Auditor General of India अच्छा CAG क्या होते है Election Commissioner कौन होता है Auditor General कौन होता है Advocate General कौन होता है इस तरह के कुछ terms आती है हमारे CGI कौन होता है तो इसे पॉलिटी में आता है ठीक है Indian quality में आपको दोबर पढ़ा चुकी हूँ फर्स टाइम कुछ topics है गए थी तो second time जो मैंने Indian quality one-liners पढ़ाया था उसमें last में वो सारे topics add-on कर दिये जो हमारे first time skip हो गए थी तो एक तरह से पूरी की पूरी quality में पढ़ा चुकी हूँ ठीक है तो आपने क्या करना है आपने आराम से अगर आप चाहें तो quality की आप series देख सकते नहीं आपको देखना तो last में जो मैंने constitutional bodies, non-constitutional bodies, constitutional amendments, types of bills ये चीज़े पढ़ायें ये तो जरूरी देख लें ठीक है Indian quality one-liner series की playlist पे जाके अच्छे चलो भटक गए हम तो हमारे कैग जो है Comptroller and Auditor General of India गिरिश चंदर मूर्मूजी उनको मिली है Vice Chairmanship UN Panel of Auditors की 2024 के लिए अब एक session हुआ था 63rd session Panel of External Auditors का New York में जिसमें क्या थे? Head थे, जो 12 Supreme Audit Institutions है न दुनिया में जो auditing करते उनके heads वहाँ पे थे, तो वहाँ पे ये decision सामने आया है चलिए तो ये से ये भी चलता है पता कि 63rd edition हुआ 2023 में New York में है 64th होगा अगले साल 2024 में देखते हैं किस तरह से क्या होगा है न News आएगी तो हम पढ़ेंगे उसके बारे में फिलहाल हम अपना आज का 7th point अगर देखें तो FICCI के नए President बनी है कौन बनी है अनीश शाह बनी है महिंद्रा ग्रूप के CEO है अब ये FICCI क्या है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry Commerce is related हमारा एक organization type है एक federation है इसकी formation 1927 में हुई headquarters है New Delhi में 8th point देखें Recently एक day celebrated किया गया हमारे कुछ days हमारे miss हो गया है आज की वीडियो में एक्डोडेजम और discuss कर लेंगे So हमारा point है International Day for Elimination of Violence Against Women महिलाओं के साथ जो भी violence होता है उस से related लोगों में जाकर उपता राने के लिए कि ये चीज नहीं होनी चीए अलगलग champions चलाए जाते है ये violence eliminate होना चीए इसके लिए इंतराश्ट्री स्तर पर जो दिवस है जो day है वो 25th November को celebrate किया जाता है UNGA United Nations General Assembly के द्वारा 2000 से ये day celebrate किया जा रहा है Theme रहा unite Invest to prevent violence against women and girls ठीक है अभी हमारा ये second page complete होता है देखिए आप चाहिए तो GS handwritten notes purchase कर सकते हैं जिसमें history, quality, geography, economics, current affairs हर एक subject के notes आपको मिल जाएंगी जो भी इसकी details है आपको description box में मिल जाएंगी आपको just link के उपर click करना है and easily आपको जो है access मिल जाएगा आप हमसे बाचित कर सकते हैं जो भी doubt है वहाँ पर बता देंगे and then आप notes purchase कर सकते हैं ठीक है चलिए तो आप सीधे चलते हैं अपने next page की ओ अभी हमने न डेजी पढ़ने है days with themes कुछ छूट गए है तो वो दो-तीन दिनों के देख लेते है 9th point हमारा है national milk day कम बनाया जाता है 26 November को 2014 से celebrate किया जा रहा है जो हमारा white revolution हुआ था वो milk से related था तो जो डॉक्टर वर्गिस कोरियल न है जोने father of white revolution in India भी कहा जाता है इनकी birth anniversary पे ये day celebrate किया जाता है green revolution क्या है हमारा white revolution क्या है हमारे colored revolutions क्या है pink revolution, round revolution इस सारी चीज़े मैंने आपको पढ़ाई है economics में I think हमने geography में भी ये चीज़ पढ़ी है तो आप India geography, world geography, economics ही सारी handwritten notes की playlist है मेरे youtube channel पे देख सकते हैं अगर आपको in detail जाना यहां just हम current basis ही बात करेंगे so dr. वर्गिस कोरियन जो के father है of white revolution in India कहे जाते हैं उनके birth anniversary के दिन ये day मनाया जाता है इन्ही milkmen of India भी कहा जाता है milk production के बात करें तो जब ये white revolution आया उसके बात से इंडिया की स्थिती milk production में काफी अच्छी हो गई और अब highest milk producing country पूरी दुनिया में जो है that is India state wise बात करें तो हमारा राजस्तान है जो की सबसे जादा milk production करता है पूरी दुनिया में operation flood आता है तो वो भी milk production से related है white revolution जो इंडिया में आया था उससे related है 1973 में launch किया गया था NDDB National Deity Development Board के द्वारा ठीक है जी 10th point हम देखें तो हम दे क्या पढ़ा कि 26 November को National Day celebrate किया जाता है अभी हम जानेंगे कि 26 November को एक और दिन भी celebrate किया जाता है which is the constitution day ये celebrate किया जाता है क्यों क्योंकि जो हमारी Constituent Assembly थी हमारी समिधान सभा थी उन्होंने भारतिय समिधान को 26 November 1999 को adopt किया था ठीक है चलिए हमारे Father of Indian Constitution कौन कहे जाते है Dr. B.R. Ambedkar जी Drafting Committee के भी Chairman थी Constitution बनाने में इनका बहुत बड़ा हाथ है Untouchability के लिए इन्होंने बहुत सा काम किया है दलितों के लिए Untouchables के लिए इन्होंने बहुत काम किया है ठीक है तो बहुत इनका नाम है आप समझते हैं तो आपने याँ तक ने Father of Indian Constitution किने कहते हैं इसी occasion पे हमारी जो President है Drabdi Murmoo जी उन्होंने B.R. Ambedkar जी का statue भी Supreme Court में उसका नावरण किया Supreme Court शॉर्ट में लिखा है है ना इसे गलत वो नहीं करना कोई और इसकी full form नहीं निकाले Supreme Court आईए ठीक है 11th point है Rajkumar Kohli Past अवे recently हमेशा बोलती है कोई भी death होई ना कौन से field से related है पता होना जी Film director, producer थे Rajkumar Kohli ठीक है चलिए अभी video complete नहीं हुआ है अभी हमें जिस एक page और पढ़ना है and then complete हो जाएगा थोड़ा सा patience बना के रखे अभी एक हफता हमने अरामी किया है आपने भी आरामी किया है current affairs तो नहीं पढ़े पढ़े होंगे कहीं और से definitely पढ़े होंगे बट अगर आप notes बना रहे हैं मेरे साथ तो जुड़े रहें current affairs की series देखे कोई भी series बंद होगी तो बता के बंद होगी ठीक है तो ऐसी कोई tension की बात नहीं है मेरा message से बहुत आहे कि मैं क्यों upload नहीं कर रहे है जवाब मेरे पास कुछ था नहीं cold क्योंकि अब क्याना में हिमाशल से विलॉंग करती है तो यहाँ ठंड बहुत है इस time पे और तो थोड़ा रहता ही है ठंड में चलिए जो भी है third phase होता है complete notes making पे ध्यान दे चलते हैं अपने last phase की और आज का 12th point है red planet day कम मनाया जाता है 28 November को क्यों मनाया जाता है जो mariner 4 था उसके launch को observe या जिस दिन वो launch किया गया उस day को celebrate करने के लिए अभी mariner 4 क्या था ये जानना ज़रूरी है तो पहला aircraft था जो mars पे जाके land किया था 1964 में तो इसे हम red planet एक क्यों बोलते है क्योंकि मैंने आपको geography में पढ़ाया है blue planet अच्छा जी earth का twin red planet blue star ये साई चिज़े हमने पढ़ी है green planet तो वैसे वैसे करके वहाँ पे होती है चीज़े तो अब अगर आपने वहाँ पढ़ रखा है आपको ध्यान होगा mars को red planet कहते है क्यों क्योंकि इसका जो surface है वो red soil से cover है rocks and dust हो है वो iron oxide से मिलकर बनी है iron oxide से मिलकर बनी है मतलब वो इसे red color देती है ठीक है theme कुछ मुझे है सच मिला नहीं तो वो हम discuss नहीं करेंगे 13th point अपना देखे international jaguar date 29th November को celebrate किया जाता है यहाँ पे jaguar कार का नहीं है यहाँ पे species के बात कर रहे है endangered species के अंडर आता है यह day celebrate किया जाता है ताकि जो बहुत सारे conserve करने वाले efforts start किये गई है government के दोरा organizations के दोरा individuals के दोरा jaguars को बचाने के लिए उनके तरफ लोगों का ध्यान हम खीच सके ठीक है अब देखे मैं कोशिश करते हूं कि मुझे theme मिले अब जैसे मुझे theme नहीं मिला तो आप red planet day का theme सर्च कर लो आपको मिलता है तो लिख लो वैसे नहीं मिलेगा क्योंकि जो important days है उनका जाता है theme international jaguar day इनका जरूरी है भी नहीं theme है ना तो इनको आप skip भी कर सकते है 14th point हम देखें अगर तो 54th international film festival of India हुआ है कहां पे गोवा पंजी में अब यहीं पे ना इसी film festival के अंडर 75 created minds of tomorrow यह film challenge भी launch किया गया ठीक है अब इसमें क्या है 75 participants होंगे जिनकी 5-5 teams बनाई जाएंगी अब हर एक team जो है को इसको short film बनानी है 48 घंटों के अंडर theme रहेगा mission life तो इन समने themes बनाई अब इसी challenge के अंडर best film award मिला है और को समझ में आ गया पूरी स्टोरी है ना ऐसे आप देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा एक बड़ सुन ले ना अगर आप उसके बाद से लिखेंगे तो फिर आपको उच्छे समझ आ जाएगा क्योंकि short में लिखा होता है कि line में भी explain करके नहीं लिख सकती है जरूरी होते है क्योंकि इनमें कुछ हमें पढ़ना तो है नहीं याद ही करने ना exam में अगर आ गया तो फिर नंबर बन जाता है ठीक है चलिए इसी के साथ हमारे आज के current affairs हुए complete देखें आप चाहें तो मुझे instagram पर follow कर सकती है मुझे telegram account पर join कर सकती है दोनों का ही link मैंने description box में दे रखा है ठीक है तो चलिए आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आए like फटा फट से करते हैं चैनल को subscribe करें bell icon को press करें so that मैं जैसे कोई video upload करूँ सबसे पहले notification आपके पास पहुँचे प्लस जो भी आपके friends है जो भी government exams के लिए प्रिपेर करें उनके साथ भी मैं चैनल का link ज़रूर शेयर करें so that in handwritten notes का उन्हें भी कुछ फाइदा हो सके तो चलिए friends आज के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे next video में so that's it and see you soon